नमस्ते दोस्तों तो चलिए आज हम बनाते हैं कोरिया की famous spicy rice cake. इसे देखते ही आपके मुंह में ज़रूर पानी आ गया होगा, तो चलिए इसे बनाते हैं। इससे बनाने के लिए जो भी इंग्रेडिएंट्स चाहिए तकरीबन हमारे घर पर ही होते हैं, अगर नहीं होंगे तो आसानी से मार्केट में मिल जाते हैं। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम इसे बनाने के लिए चावल का आटा लेंगे, जो आसानी से हमारे घर में होते ही हैं। तो यहाँ पर हम एक कप चावल का आटा लेंगे। ये जो चावल का आटा है मैंने मार्केट से ही लिया है। तो हम यहाँ पर एक पैन लेंगे, गैस का फ्लेम ऑन करेंगे, जिसमें हम एक कप पानी डालेंगे और साथ में हम स्वादानुसार नमक इसमें ऐड कर देंगे। पानी को उबलने के लिए रख देंगे। जैसे ही देख सकते हैं पानी इस तरह से उबलने लगेगी तो जो हमने चावल का आटा लिया है वो धीरे धीरे करके इसे मिक्स करते जाएंगे और चावल को इसमें डालते जाएंगे। एक बार में ज़्यादा चावल का आटा ना डालें, नहीं तो इसमें गुठलियाँ पड़ सकती है। तो इस तरह से जैसे ही जब सारा चावल का आटा इसमें डाल दे तो गैस का फ्लेम ऑफ कर दें और इसे आसानी से इस तरह से धीरे धीरे करके हमें इसे मिक्स करते रहना है। देख सकते हैं ये जो चावल का आटा है वो आसानी से ये मिक्स हो गए हैं। तो इस तरह से जैसे ही चावल का आटा पानी में इस तरह से मिक्स कर लेंगे तो इसे ढककर 10 मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे। जब तक हमारी जो आटा है रेस्ट कर रही है तब तक आगे का काम कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो छोटे साइज का प्याज लिया है और एक शिमला मिर्च लिया है, जिसे हमें लंबाई में काट लेना है। तो हमें इन प्याज को इस तरह से पतले पतले लंबाई में काट कर तैयार कर लेना है और उसी तरह हमें शिमला मिर्च भी लंबाई में पतली पतली इस तरह से काट के तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा प्याज और शिमला मिर्च कट के तैयार हो चुका है। और यहाँ पर हम एक हरी मिर्च लेंगे, जिसमें सिर्फ हम इस तरह से चीरा लगाकर इस तरह से खोल लेंगे। बस इसी तरह हमें हरी मिर्च को काट लेना है। अगर तीखा ज़्यादा पसंद हो तो और इसमें आप हरी मिर्च ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम अपने जो चावल के आटे हैं वो देख लिए, तकरीबन इसे रेस्ट करते हुए 10 मिनट हो गए हैं। तो हम इस चावल के आटे को दूसरे बर्तन में इस तरह से निकाल लेंगे और इसे हाथ की हेल्प से इसे अच्छे से मसल मसल कर इसे हमें गूँथना है। अगर आपको लगे कि आपका जो आटा हल्का सा ड्राई लग रहा है तो उसमें आप नॉर्मल पानी भी एक से दो चम्मच ऐड कर सकते हैं। लेकिन अगर सही माप से आपने इसे चावल के आटा और पानी का रेशो रखेगा तो उसमें हमें एक्स्ट्रा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। देख सकते हैं इस तरह से सॉफ्ट हमारा आटा लग के तैयार हो गया। तो हम इन आटे को छोटे-छोटे पार्ट में पहले हम डिवाइड कर लेंगे। अब इन चावल के आटे को हमें हल्का से इस तरह से दोनों हथेलियों के बीच में इस तरह से करते हुए लंबाई का शेप इस तरह से दे देना है।
या तो आप चाहें तो इस तरह से चॉपिंग बोर्ड पर इस तरह से हाथ से हल्के हल्के प्रेस करते हुए इसकी पेंसिल से हल्की सी मोटी इसकी मोटाई रखनी है, इस तरह से आप बना सकते हैं। और इसे हमें दो इंच की लंबाई में चाकू से इस तरह से काट लेनी है। तो इसी तरह आप सारे आटे से इस तरह से राइस केक बना के तैयार कर सकते हैं। इसे बनाने का एक और तरीका है, आप धीरे धीरे करके इसे हाथ से रोल करते जाए और आगे की ओर बढ़ते जाए तो आपको एक ही तरह की मोटाई बहुत ही आसानी से इसे बना के आप तैयार कर सकते हैं। एक बार में आप इस तरह से इसका रोल तीन से चार या पाँच आप जितना भी हो बना के इस तरह से तैयार कर लें और इसे एक बार एक जगह इकट्ठा करके एक ही साथ आप इसे सारे को काट के तैयार कर सकते हैं। ये बहुत ही आसान तरीका है। इस तरह से आप एक बार में ही ढेर सारी राइस केक काट के तैयार कर सकते हैं। यहाँ पर हमारे सारे चावल के आटे का जो केक है बन के तैयार हो चुका है, देख सकते हैं। तो चलिए अब इसे हमें पकाने की बारी है। तो हम सबसे पहले यहाँ पर एक कढ़ाई में पानी लेंगे, गैस का फ्लेम ऑन करेंगे, हाई फ्लेम करके हमें इसमें पानी में एक उबाल ले आना है। तो यहाँ पर हम ढक्कन बंद कर देंगे, पानी को उबलने के लिए रख देंगे। यहाँ पर देख सकते हैं पानी में अच्छे से उबाल आ चुके हैं। तो यहाँ पर हम राइस जो केक है उसे हम पानी में डाल देंगे और इसे हाई फ्लेम करके हमें एक उबाल ले आना है। उसके बाद लो फ्लेम करके हमें पाँच से छः मिनट के लिए इसे पकने देना है। तो यहाँ पर चलिए इसे हम हल्का सा चला लेते हैं कि जो चावल के आटे का जो केक है वो एक दूसरे में चिपके नहीं और इसे हमें ढककर इसे लो फ्लेम करके इसे पकने के लिए छोड़ देना है। तो देख सकते हैं यहाँ पर इसमें अच्छे से उबाल आ चुके हैं। तो इसे हम ढककर लो फ्लेम करके इसे हम पकने के लिए दे, छोड़ देते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये अच्छे से पक चुके हैं। जैसे ही ये जो राइस केक हैं वो अगर तले में जाके बैठ जाए तो समझ जाए कि ये अच्छे से पक गए हैं। अगर जब तक पानी के ऊपर तैरता रहेगा तो समझ जाइए कि ये जो राइस केक है अभी पके नहीं है। तो इसे हम छान कर हम एक बर्तन में निकालते जाएँगे। तो यहाँ पर सारे राइस केक को हमने यहाँ पर पानी से बाहर निकाल लिया है। तो चलिए इसे अब हम बनाएँगे। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर एक पैन ले लिया है, आप चाहे तो कढ़ाई ले सकते हैं, जिसमें हम दो चम्मच तेल डालेंगे और साथ में यहाँ पर क्रश किए हुए अदरक लहसुन का पेस्ट, एक हरी मिर्च इसमें डाल देंगे। यहाँ पर दो चम्मच हम सफ़ेद तिल डालेंगे और यहाँ पर आधा चम्मच हम चिली फ्लेक डालेंगे। इन सबको लो फ्लेम करके एक मिनट के लिए पकाएँगे। जैसे ही ये सारे सामग्री अच्छे से पक जाएँगे तो इसमें हम कटी हुई प्याज और शिमला मिर्च इसमें डाल देंगे। मीडियम फ्लेम पर ही हमें इन सबको एक से दो मिनट के लिए भुनना है, ज़्यादा हमें नहीं भुनना है। हमारी इन सब्जियों में क्रंच रहे तभी तक।
इन सब्जियों को हमें भूनना है। तो देख सकते हैं यहाँ पर सब्जियाँ हल्का सा पक गई है और इन सब्जियों में क्रंच है। तब इसमें हम स्वादानुसार नमक ऐड कर देंगे। थोड़ी सी हम काली मिर्च इसमें डालेंगे और आधा चम्मच हम शेजवान सॉस डालेंगे। दो से तीन चम्मच इसमें हम टोमेटो केचप डालेंगे। एक चौथाई चम्मच हम चिली सॉस और एक चम्मच हम सोया सॉस इसमें ऐड कर देंगे और इन सबको हम सब्जियों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें इसके बाद बहुत ज़्यादा इन सब्जियों को पकाना नहीं है, बस इस तरह से जब सब्जियों में सॉस अच्छे से मिक्स हो जाए तो इसमें हम जो राइस का केक हम पका कर रखे थे वो इसमें ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे कि राइस केक के ऊपर अच्छे से इन सॉस का जो मिक्सचर है वो अच्छे से मिल जाए। तो इसी तरह हमें एक मिनट के लिए इसे चलाते हुए इसे हमें मिक्स कर लेना है। तो देख सकते देख कर ही इतनी टेस्टी लग रही है तो खाने में कितनी टेस्टी होगी। तो अगर मेरी ये कोरिया की famous rice cake की रेसिपी आपको पसंद आई तो लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिएगा। आपने अपने घर पे पास्ता, पिज़्ज़ा, चाउमीन बहुत बार बनाई होगी, लेकिन एक बार मेरे कहने पर ये रेसिपी घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आप अपने घर में ये रेसिपी बनाकर खिला देंगे तो बार-बार इसकी फरमाइश होगी। आप भी इसे बनाकर एक बार में रुकेंगे नहीं, बार-बार ये रेसिपी ज़रूर घर पे बनाएंगे।